प्रथम वर्ष के बच्चों का हार्दिक स्वागत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। बच्चों, मैं अलका जैन, राजकीय महाविद्यालय किशनगढ़ से। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे रासो साहित्य के बारे में। रासो रासो साहित्य जो है वही वीर गाथा काल गाथा युक्त जो साहित्य है उसे रासो कहा गया। रासो काव्य का निर्माण मध्य युग तक हुआ। उनमें हासोन्मुखी सामंती प्रवृत्ति का चित्रण हम स्पष्टतः देख सकते हैं। नाना प्रकार की कथानक रूढ़ियाँ और कवि समयों का चित्रण रासोकार करते रहे हैं। युद्धों और विवाहों के चित्रण द्वारा मिथ्याभिमान और विलास से जर्जर जीवन को उभार कर रासो के रचयिताओं ने समाज का सच्चा सांस्कृतिक और सामाजिक इतिहास प्रस्तुत किया है। इन रासों ग्रंथों में इतिहास के संवाद भले ही अशुद्ध हों, भ्रामक हों, किंतु सामाजिक जीवन की झांकी के भरे पूरे चित्र अवश्य मिलते हैं। तात्कालीन इतिहास के गवेषकों के लिए रासो काव्य का विशेष महत्व है। रासो काव्य की सामान्य विशेषताएं इस प्रकार हैं। रासो काव्य में आश्रयदाताओं दाताओं की भरपूर प्रशंसा मिलती है और राष्ट्रीय भावना का यहाँ अभाव मिलता है। आश्रित कवियों ने अपने आश्रयदाताओं की वीरता का गान तो उत्साह से किया, किंतु राष्ट्रीय भावना का पूर्णतः अभाव उनमें रहा। रासो काव्य में युद्ध का सजीव चित्रण जो है मिलता है। युद्ध, सेना की साज सज्जा और आक्रमण, प्रत्याक्रमण आदि का वर्णन चित्र व्यंजनात्मक शैली में किया गया है। रासो काव्य में युद्धों के सजीव और रसपूर्ण वर्णन प्राप्त होते हैं। वीर भाव, श्रृंगार भाव से पुष्ट होकर भी जो है ये काव्य आया है। स्त्रियां ही प्राय आपसी विद्वेष का कारण होती थीं, फलतः वीर के साथ श्रृंगार को भी बराबर स्थान जो है वो मिलता रहा है। नारी दोनों रसों के केंद्र में रही, उसे पाने के लिए युद्ध हुए और पा लेने पर जीवन का विलास जो है वो वो पक्ष पुष्ट होने लगा। विसलदेव रासों की भावभूमि प्रेम की निश्चल अभिव्यक्ति से सरस तो है, पृथ्वीराज रासों को भी श्रृंगार रस वीर रस के साथ मधुबत्तियां करता दिखाया गया है। रासो काव्य में प्रकृति के आकर्षक चित्र अंकित हुए हैं। विसलदेव रासो और पृथ्वीराज रासो उसके उदाहरण हैं।
उनकी रचयिताओं ने प्राकृत के चित्रों से, प्रकृति के चित्रों से भाव चित्रण को सौंदर्य प्रदान किया। बारहमासा ऋतुओं के प्राकृतिक चित्र संयोग वियोग में उद्दीप्त का काम करते थे। रासो काव्य में शुद्ध ऐतिहासिकता का अभाव दिखाई देता है। वर्णनात्मकता के कारण इस इतिहास में कल्पना भी आकर मिल गई है। रासो काव्य में भावोत्कर्ष कम और वस्तु वर्णन की प्रधानता अधिक रही है। कहीं कहीं ये वर्णन नीरस और उबाऊ भी हो गए हैं। रासो काव्य की भाषा ज़्यादातर डिंगल ही रही है, क्योंकि यही वह भाषा थी जो वीर भावों की व्यंजना करने के लिए उपयुक्त थी। रासो काव्य में छंद वैविध्य भी मिलता है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तो लिखा भी है कि जब रासों के छंद बदलते हैं तो श्रोता के चित्त में प्रसंगानुकूल नवीन कंपन होने लगते हैं। रासो काव्य में कथा को गति देने, जिज्ञासा बनाए रखने और आकर्षण पैदा करने के लिए कथानक रूढ़ियों का प्रयोग हुआ है। रासो काव्य की एक विशेषता उनकी अभिनेता की रही है। इसके गीत नृत्यपरक परंपरा का प्रचार जैन धर्मावलंबियों के मध्य अधिक रहा। यही कारण है कि उनके द्वारा सृजित सभी रासो काव्य इसी श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। दूसरी परंपरा का प्रचार जैनियों के अतिरिक्त अन्य प्रकार के सामाजिक वर्ग में रहा। विद्वानों की मान्यता रही कि इन रासो काव्यों का गायन अभिनय के साथ साथ होना होता है। आदिकालीन साहित्य में रासो साहित्य का विशेष महत्व है। इसी महत्ता के कारण रासो शब्द की व्युत्पत्ति और रासो काव्यों की विशेषताओं को लेकर विद्वानों में पर्याप्त चर्चा रही है। कहने की आवश्यकता नहीं कि हिंदी साहित्य के आदिकाल में रासो काव्य पर्याप्त मात्रा में लिखे गए थे और इसी पर्याप्त मात्रा ने रासो काव्यों की प्रमुख विशेषताओं को भी उद्घाटित कर दिया था। अब हम बात करेंगे जैन साहित्य की। जैन साहित्य जो जैन धर्म से युक्त था, जैन धर्म के अनुयायी जो थे या कहें प्रवर्तक थे भगवान महावीर स्वामी। जैन मत के अनुयायियों का जो प्रभाव प्रमुख रूप से आठवीं शती से लेकर तेरहवीं शती तक गुजरात और काठियावाड़ में रहा। यहाँ के चालुक्य, सोलंकी, राष्ट्रकूट नरेश जैन मतावलंबी थे। जैन साहित्य में जैन धर्म के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया है। अहिंसा, त्याग, करुणा जैसे जीवन मूल्यों के कारण यह धर्म हिंदू धर्म के अधिक समीप है। इन्होंने कर्मकांड की जटिलता को दूर करके ब्राह्मण और शूद्र दोनों को मुक्ति का अधिकारी माना। जैन कवियों ने अपनी धर्म से संबंधित जैन महापुरुषों के चरित्र काव्यों के साथ साथ हिंदू धर्म के लोक प्रसिद्ध आख्यानों को जैन धर्म के रंग में प्रस्तुत किया।
तीर्थंकरों के जीवन चरित्रों के साथ साथ रामकृष्ण को भी अपनी कथाओं का आधार बनाया और कुछ जैन कवियों ने श्रृंगार, शौर्य, नीति, अनुयुक्ति संबंधी फुटकर ग्रंथ भी लिखे। जैन साहित्य की भाषा आदिकालीन हिंदी का रूप हमारे सामने प्रस्तुत करती है, जिस पर अपभ्रंश का प्रभाव है। शांत रस प्रधान जैन साहित्य में दोहा, कवित्त एवं रास छंद का अधिक प्रयोग हुआ है। जैन कवियों में प्रमुख थे स्वयंभू, पुष्यदंत, हरिभद्र सूरी, विनयचंद्र सूरी, धनपाल, जो इंदु, देवसेन, शालिभद्र सूरी आदि। स्वयं भी जो थे वो आठवीं शती के जैन कवि हैं। इनके तीन ग्रंथ प्रसिद्ध रहे, पद्म परयु चरियु, रिठनेमिचरियु तथा स्वयंभू छंद। पद्मचरियु उनके द्वारा रचित राम काव्य है, जो उनकी कीर्ति का अक्षय स्तंभ है। स्वयंभू को इसी ग्रंथ के कारण अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। पद्म चरियु अपूर्ण ग्रंथ है, फिर भी इसमें राम का चरित्र विस्तार से दिया गया है। पुष्पदंत दसवीं सदी के कवि थे, जिन्होंने महापुराण, जसहर चरियु और नय कुमार चरियु नामक प्रबंध काव्य लिखे। उन्हें अपभ्रंश भाषा का व्यास कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने तिरसठ महापुरुषों को जीवन चरित्रों को अपनी रचनाओं में प्रस्तुत किया था। प्रकृति सौंदर्य का निरूपण भी इनके ग्रंथों में मिलता है। धनपाल दसवीं शती के कवि धनपाल थे, जिनमें भविष्यत कहा एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है, जिसमें एक वणिक की कथा को मार्मिक ढंग से इन्होंने अभिव्यक्त किया। देवसेन प्रसिद्ध जैन आचार्य देवसेन नौ सौ तैंतीस ईस्वी में श्रावकाचार नामक काव्य ग्रंथ की रचना की, जिसमें डॉक्टर नगेंद्र ने हिंदी का पहला काव्य ग्रंथ भी माना। श्रावकाचार में ढाई सौ दोहों में श्रावक धर्म का प्रतिपादन किया गया। शालिभद्र सूरी, जिन्होंने ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में भरतेश्वर बाहुबली रास की रचना की, मुनि जिन विजय इस ग्रंथ को जैन साहित्य की रास परंपरा का प्रथम ग्रंथ भी कहा जाता है। शालिब आसीमो उन्होंने 1200 ईस्वी में 35 छंदों के लघु खंड काव्य चंदन वाला रास की रचना की। इसकी नायिका चंदन वाला की करुण कथा अत्यंत मार्मिक और भावपूर्ण है। करुण रस की प्रधानता इस खंड काव्य में है। जिनी धर्म सूरी उन्होंने 1209 ईस्वी में स्थूली भद्ररास नामक काव्य ग्रंथ की रचना की थी। कोशा नामक वेश्या के पास भोगलिप्त रहने वाले स्थूली भद्र को कवि ने जैन धर्म की दीक्षा लेने के लिए मोक्ष का अधिकारी सिद्ध किया। इनकी काव्य भाषा पर अपभ्रंश का प्रभाव अधिक है। विजय जैन सूरी 1231 ईस्वी के आसपास लिखित रेवंत गिरिरास में तीर्थंकर नेमिनाथ की प्रतिमा तथा रेवंतगिरी तीर्थ का वर्णन किया गया है। सुमति गणी में, जो कि 1213 ईस्वी में रचित थी, नेमिनाथ रास की रचना है, जो कि अट्ठावन छंदों में रचित नेमिनाथ चरित्र है। सोमप्रभ सूरी ये एक जैन पंडित थे, जिन्होंने ग्यारह सौ चौरासी में कुमारपाल प्रतिबोध नामक गद्य पद्य में काव्य प्राकृत भाषा में लिखा है। अपभ्रंश के कुछ प्राचीन पद्य भी इसमें मिलते हैं। हे प्रिय तेरी विरहांगनी में वैसे ही सारे दिन तड़पती है, जैसे थोड़े से जल में मछली तड़पती है। पिए हऊ धक्के सैलु दिण तुण बिरंगी किलंत, थोई जल जीमी मछली तल्लो बेली करंत। जैनाचार्य मेरुतुंग 1304 ईस्वी में उन्होंने प्रबंध चिंतामणि नामक ग्रंथ का प्रणयन किया, जिसमें पुराने राजाओं के आख्यान संकलित हैं। इन आख्यानों के बीच में अपभ्रंश के कुछ पुराने पद्य भी उद्धृत हैं, जिनमें कुछ राजा भोज के, चाचा मुंज कवि के जो हैं वो ग्रंथों में मिलते हैं। अपभ्रंश में रचित अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं अब्दुल रहमान का संदेश रासक, राम सिंह द्वारा रचित पाहुड़ दोहा, जोइंदु रचित योगसार और परमात्म प्रकाश, जिनदत्त सूरी द्वारा रचित उपदेश रसायन रास, धर्मसूरी द्वारा रचित जम्बू स्वामी रास तथा हेमचंद्र द्वारा रचित शब्दानुशासन। इसमें हेमचंद्र अपभ्रंश के अच्छे ज्ञाता और उच्च कोटि के कवि थे, जिन्होंने अपने समय में पहले से सुंदर जो है व्याकरण ग्रंथ भी लिखे हैं। इस तरह हम देखें कि जैन साहित्य में बहुत जैन बहुत से ग्रंथ लिखे गए, जिनमें हम आदिकालीन जैन साहित्य में भक्ति काव्य की पृष्ठभूमि को महत्वपूर्ण योगदान दिया। जैन साहित्य का प्रभाव जो है भारत के पश्चिमी प्रांत, विशेषकर गुजरात में अधिक रहा। जैन साहित्य में उपदेशात्मक की प्रधानता थी। भले ही आचार्य शुक्ल ने जैन साहित्य को धार्मिक साहित्य मानते हुए उतना महत्व नहीं दिया, तथापि ये कहना उचित है कि जैन साहित्य केवल धार्मिक सिद्धांतों का कथन मात्र नहीं, बल्कि उच्च कोटि की साहित्यिक प्रवृत्तियाँ भी विद्यमान है, जिन्होंने परवर्ती हिंदी साहित्य को प्रभावित करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया था। इन्हीं आदिकालीन साहित्य में एक और साहित्य आए विद्यापति जी का, जो जिन्होंने भी बहुत योगदान दिया। मैथिल कोकिल विद्यापति को संस्कृत, अवहट्ट और मैथिली तीनों भाषाओं में पूर्ण अधिकार था, इसलिए इन्होंने तीनों भाषाओं में जो है रचनाएँ लिखी। संस्कृत में शैव सर्वसार, दुर्गा भक्ति तरंगिणी और गंगा वाक्यावली, अवहट्ट में कीर्तिलता, कीर्ति पताका, मैथिली में पदा मैथिली पदावली। विद्यापति शैव थे तथा मिथिला के राजा शिव सिंह के दरबारी कवि थे। उन्होंने अपने आश्रयदाता राजाओं शिव सिंह एवं कीर्ति सिंह की वीरता का वर्णन ओजस्वी ढंग से कीर्तिलता और कीर्ति पताका नामक अपभ्रंश भाषा में रचित काव्य ग्रंथों में किया है। विद्यापति की अक्षय कीर्ति का आधार मैथिली भाषा में रचित पदावली है, जिसमें उन्होंने राधा कृष्ण को आधार बनाकर श्रृंगार के अत्यंत मादक और मनोरम चित्र अंकित किए हैं। विद्यापति पदावली की विशेष वस्तु प्रमुख रूप से श्रृंगार की है, जो चौदह सौ जो है साठ बीस संवत में माना जाता है इनका रचना काल और इनकी अंतिम सीमा तेरह सौ पिचहत्तर विक्रम संवत था। शुक्ल जी ने इन्हें वीर गाथा काल में भी स्थान दिया, लेकिन इनकी कीर्तिलता और कीर्ति पताका की रचना ने इन्हें आदिकाल साहित्य के वर्ग में रखा। श्रृंगार के इनके दोनों पक्ष हैं, उनमें विद्यापति पदावली में संयोग और वियोग का निरूपण किया है। संयोग पक्ष की ज़्यादा प्रधानता रही है, इसलिए यह जो श्रृंगारी कवि ने मानकर इन्हें भक्त कवि भी माना जाता है। तो देखें, विद्यापति जो हैं वो काव्य और काव्य तो सभी उपादानों से संयुक्त रहे। उसमें एक और तो भाषा का माधुर्य है तो दूसरी ओर अलंकारों की इंद्रधनुषी छटा है। विद्यापति ने सौंदर्य चित्रण के लिए जितनी उपमाएँ प्रस्तुत की, आगे के हिंदी कवियों ने प्राय उन्हें ग्रहण किया है। उन्होंने परवर्ती भक्ति साहित्य और रीतिकालीन साहित्य को बहुत कुछ परंपरित रूप में दिया। उनके प्रभाव की गूंज जो है पर, परवर्ती हिंदी साहित्य में अनेक रूपों में देखी जा सकती है। राधा कृष्ण का आश्रय लेकर श्रृंगार का जो उन्मुक्त चित्रण हमें रीतिकालीन साहित्य में दिखाई पड़ता है, उसका मूल स्रोत विद्यापति पदावली को समझना चाहिए। वे हिंदी के सशक्त एवं सक्षम कवियों में से एक हैं और उनका काव्य आज भी बहुत ही लोकप्रिय है। तो इस प्रकार हम देखें कि ये सभी साहित्यकारों का और साहित्य का जो है आदिकालीन साहित्य को पुष्ट करने का योगदान रहा है। धन्यवाद बच्चों, अगले अंक में पढ़ेंगे आदिकालीन अन्य साहित्यों की रचनाओं के बारे में। धन्यवाद।